तो आसे वीडियो में हम देखने वाले हैं कि किस तरीके से हम drop down list का use कर सकते हैं हमारे stroke size को change करने के लिए now paint application जिन लोगों बताने हैं मैं आपको बता दूँ कि हम एक paint application बनाने के कुशिश कर रहे हैं और यहां पर आप देख सकते हैं कि एकदम perfectly work कर रहा है हमारा eraser work कर रहा है और मारा pencil भी work कर रहा है everything seems to be perfect और यहां पर अब हम क्या चाहते हैं कि हमने जो drop down list बनाया है अगर आप यहां पर देखेंगे तो हम पर एक drop down list है जहां पर हम stroke size को select कर सकते हैं और हम चाहते हैं कि इसके according जो हमारे stroke size है वो change हो तो वहीं इस वीडियो में करने बाले है before we proceed मैं मैं इस program को थोड़ा refactor करना चाहूंगा और थोड़ा अच्छे वे में लिखना चाहूंगा थोड़ी comments आड करूंगा अब बहुत साथ लोग बोलेंगे कि हम comments क्यों आड करने देखो यार मैं इसे बहुत जादा simplified version में लिखना चाहता हूं ताकि अगर आप इसे clone करते हैं औ अगर आप इस program को access करते हैं तो आप इस चीज़े समझ सकें विल इस program का link description में दिया हुआ है तो आप वहां से भी directly access कर सकते हैं तो मैं लिखनगा this is frame 1 मुझे कुछ ऐसी लिखना चाहिए तो यहां पर हमने frame 1 बना लिया और यह frame 1 है basically हमारे tools के लिए जो हमारा top रहता है तो 2 और this is for canvas यहां पर मैं लिख दूँगा canvas और यहां पर हमारे frame 2 के अंदर काफी साथ चीज़े आते हैं एक और चीज मैं सारे variables को एक साथ रखोंगा जैसे कि अगर मेरे पास यह है ना stroke color तो मैं इसको यहां से हटाऊंगा और इसके साथ रखोंगा जहां पर मेरा stroke size है तो मै मैं initially stroke size को basically एक value दे दूँगा तो मैं यहां लिखंगा stroke size.set और initially मैं बोल दूँगा one रख देते हैं इस पूरे चारो वेरिबल्स को मैं एकदम top पर रखना चाहूंगा हमारे frame 1 के तो मैं यहां पर just इसके बाद मैं इसके इसे paste कर दूँगा और now it looks more better I guess और यहां पर हमारा जो पूरा है वो frame है अब देखो यहां जो हमारा frame 1 जो हमने बनाये हुआ है उसके अंदर भी हमारे कई सारे frames लाइक जैसे कि job जो हमने टॉप पर फ्रेम बनाया मैं आपको दिखा देता हूं यह हमारा top पर फ्रेम है यह एकदम टॉप पे इसके अंदर भी हमने दूप बना लगा size frame तो मैंने size frame लिग दिया है और size frame के अंदर हमारी यह सारे चीज़ा आते हैं तो default button है then हमने options add कि यह और size label है यह सारे चीज़ें हमारी size frame के अंदर आते हैं और यह जितनी चीज़ें यार वह हमारी tools frame के अंदर आते हैं तो मुझे लगता है we are good to go now and everything seems perfect to me और जो यह यहां पर थोड़ी lines ऐसी हैं जो जबूरत नहीं हमको मैं हटा देता हूं okay अगर इस program को मैं run करूं तो यह perfectly work कर रहा है but initially हमें green color का pencil दिख रहा है जिसे मैं जल्दी से fix कर लेता हूं जहां पर हमने variables को डाला यहां पर मैं initially black कर दूंगा इसे right so यह perfectly work करेगा इस program को run करते है और आप देख सकते हैं कि वेट यहां पर यह ब्लाक इनिशली अगर में रेसर पर क्लिक कर रहा हूं तो मैं इस कर पा रहा हूं but the problem is मैं यहां पर size को change नहीं कर पा रहा हूं which is a big issue सबसे पहली बात यहां पर हम करना यह चाहते हैं कि जब भी मैं size को change कर रहा हूं जैसे कि जब भी मैं drop-down list में से value को select कर रहा हूं उस time पर मैं actually मैं कहां से value access कर रहा हूं see इस जगह पर मैं क्या करूंगा मैं अपने drop-down list के पास जाओंगा और आप देख सकते हैं यहां पर मैं लिख रहा हूं कि मैं stroke size के अंदर variable store करना चाहता हूं option का right अब मैं क्या करूंगा यहां पर इस particular जगह पर जब मैं यह चीज़ बना रहा हूं ना तो यहां पर मैं मैं लिख दूँगा कि मुझे विट्थ चाहिए और मैं इस विट्थ को बोलूँगा कि इस विट्थ शुडबी एक पुल स्टू स्रोक साइज डॉट गेट तो मतलब जो भी स्ट्रोक साइज है मैं उसी का विट्थ अप्लाई करूंगा तो जिसे बाइडिफॉल्ट वन है तो स्टूबब नंगा एपको दिया मैंने थे और मैं इससे फॉर कर देता हूं और में यह और भी मोटा हो गया और फैनली फाइं में और भी मोटा हो गया यहां पर प्रॉड्लम है अगर आप देखींगे अगर में इससे कर बनाऊ तो बहुत जाद शाद नहीं है अगर मैं आप देख सकते हैं कि 10 select करने पर यह बहुत जादा स्मूध नहीं है अब इसके लिए हम इसे भी fix कर सकते हैं असानी से उसके लिए मुझे करना यह पड़ेगा कि instead of using create line मैं use कर सकता हूं create polygon और वह जादा स्मूध लाइन बनाएंगे तो इस जगह पर मैं कहा करूंगा instead of writing create line जो कि सही है यहां पर मैं लिखना हो create polygon और अब मैं क्यूंकि polygon लिख रहा हूं मुझे कुछ और चीज़े लिखने पड़ेगा जैसे फिल के साथ मुझे outline भी लिखना पड़ेगा जो कि मैं same color कर रखोंगा outline मतलब अब polygon एक two-dimensional shape है तो क्योंकि two-dimensional shape है तो यार इसके around कुछ होता है जैसे कि मैं आपको यहां पर दिखा देता हूं मालो कि एक polygon क्या है मतलब multiple sides होने वाले हैं तो यहां पर मालो यह अगर यह ऐसे polygon है हमारा तो यहां पर इसका यह outline हो गया इसका interior color हो गया तो जैसे मैं interior color में डाल देता हूं green for example यहां पर तो इसका outline भी तो है तो outline में भी तो कुछ जाना पड़ेगा अब यह same color भी हो सकता है different color भी हो सकता है तो यह हमारा outline हो गया तो यहीं हमें यहां पर define करने है तो मैं यहां पर सबसे क्या करूंगा outline लिख दूँगा और यहां पर बुलूँगा जो outline है मैं same color कहीं रखूँगा तो यहां पर मैं लिखूँगा stroke color.get तो यहां पर मैं stroke color.get लिखूँगा और इसके बाद मैं इस program को रण करूँगा देखते हैं किस तरीके से वह करता है तो सबसे पहले की default value 1 है okay like polygon मैंने change कर दिया it is working well अगर मैं 10 पर जाओं तो आप देख सकते हैं it is more smoother यह perfectly work कर रहा है so यार हम eraser use कर पा रहे हैं मैं देखो erase भी कर पा रहा हूं चीजों को बहुत ही अच्छे से यहां पर सारी चीजों को भी रेस कर पा रहा हूं और इसके बाद इसके साथ साथ में pencil का भी इस्तेमाल कर पा रहा हूं तो मैं stroke size भी change कर पा रहा हूं उसके बाद मैं eraser select करके size बढ़ाके मैं चीजों को erase भी कर पा रहा हूं तो this is interesting आप देख सकते हैं कि यहां पर हमने काफी nationalities आड़ करेंगे with time और मैं पहले वह चीजों को cover करने की कोशिश करूंगा जो कि आपके लिए असान होगा समझना तो यहां पर मैं क्या करूंगा इस पर्टिकुलर वीडियो का भी commit मार दोंगा और आप देख सकते हैं आप हर एक पर्टिकुलर चीज का access ले सकते हैं basically मैं मैंने लिंक दे दिया description में तो आप वहां से इस एक पर्टिकुलर कमिट का भी code access कर पाएंगे और आगर आपको पूरा basically पूरे प्रोजेक का code चेहें तो भी मैंने provide कर दिया अगर यह पूरा project ख़तम हो गया है तो आप वहां से पूरा project भी लेके clone कर सकते हैं अगर आपको देखना है तो तो उमीद है आपको समझ में आ होगा और that's all for today's video और आगे आने वाले आपकोस याइब बाई कर दो